हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Raftaar Study में। तो आज हम पढ़ेंगे economic system planning in india. जो भारत में जो Economic system था वो किस प्रकार से था। प्रीवियस वीडियोस में हमने समझा था अपने five year plans के बारे में, शॉर्ट टर्म जो हमारे गोल्स थे वो चलते आ रहे हैं हमारे, हमने बताया था कि उसकी एक सीरीज चला रहे हैं हम। तो फर्स्ट जो five year plan है वो हम ऑलरेडी, अ, अपलोड कर चुके हैं। सेकंड five year plan आपको अपलोड मिल जाएगा। आगे ऐसे हम सीरीज चलाएंगे तो वीडियोस को आगे बढ़ाते हुए हम Economic system के बारे में बात करेंगे। बेसिकली हम समझेंगे पहले Economic system है क्या। तो देखिए Economic system क्या है। Economic system एक ऐसा सिस्टम है जो लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट करके देता है, इकोनॉमिक ऑर्डर करता है, जिससे जो economy है उसको रन किया जाता है, चलाया जाता है। That's called economic system. तो india में किस प्रकार से प्लान किया गया था Economic system को, उसके बारे में हम आज हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए बेसिकली इनको थ्री उसमें बांटा गया था। टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स बताया था। इकोनॉमिक्स है वो कितने प्रकार की होती हैं, तीन प्रकार की हैं, capitalist economy, socialist economy and mixed economy. यदि हम बात करें कि capitalist economy का क्या मतलब होता है, तो आपने सुना होगा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। तो कैपिटलिस्ट का मतलब होता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, सोशलिस्ट का मतलब होता है समाजवादी, और मिक्स्ड इकोनॉमिक्स का मतलब होता है हमारा मिश्रित अर्थव्यवस्था। ठीक है, तो तीन प्रकार से जो सिस्टम है हमारा अर्थव्यवस्था है उसको बांटा गया है। एक एक करके हम समझेंगे, उनके बारे में समझेंगे, फिर उनके फीचर्स पढ़ेंगे और मेरिट्स डीमेरिट्स भी पढ़ेंगे हम कि इनके एडवांटेजेस क्या हैं और डिसएडवांटेज क्या है। देखिए, an economy where means of production are owned by individual who can freely take their decisions by motive of profit maximization is called capitalist economy. देखिए सिंपल लैंग्वेज है, परफेक्ट लैंग्वेज है। Capitalist economy का क्या मतलब होता है, प्रोडक्शन। यदि प्रोडक्शन करना है मतलब कि इंडिविजुअली लोग प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है, जो कि फ्री रहेंगे फॉर द डिसीजन। देखिए बोल रखा है owned by individual who can freely their decision, वो अपने डिसीजन को लेने के लिए बिल्कुल फ्री रहेंगे वो, क्योंकि उनका जो मोटिव होता है, यहाँ पे ये याद रखने वाली बात है, तो मोटिव फॉर प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। उनका जो मोटिव होता है capitalist economy में, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में, वो होता है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना कैसे है, वॉट एवर वो जो भी डिसीजन लेते हैं वो फ्री हैं, there is no interference of the government, government का किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं होता है। ठीक है, क्योंकि इनका मेन मोटिव क्या बनता है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। तो प्रॉफिट प्रिंसिपल को ये फॉलो करके चलते हैं। इसको क्या बोला जाता है, capitalist economy. यदि हम फीचर्स के बारे में बात करें, फीचर्स ऑफ capitalist economy, तो private owners, ownership of means of production. इसमें जो ओनरशिप होती है, मतलब इसके जो मालिक होते हैं वो प्राइवेट होते हैं, मीन्स मार्केट सेक्टर होता है वो उसमें सभी प्रकार के डिसीजन लेता है। All the allocation of resources and controlled by the Market forces. Market forces के द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट है profit maximisation is the primary motive. देखिए सबसे जो पहला मोटिव बन करके आता है इसका वो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन ही बनता है। And government is confident to ensure law and order. जो गवर्नमेंट है ये अप्रूव देता है उनको लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट करने के लिए, ठीक है। बट ये बियॉन्ड किसी भी चीज़ के नहीं जा सकते, लॉ एंड ऑर्डर को तोड़ नहीं सकते, बट ये प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का इनका मोटिव होता है। यदि हम इनके मेरिट्स और डीमेरिट्स के बारे में बात करें तो देखिए सबसे पहले हम समझते हैं मेरिट्स क्या है इसके। तो promotes means promotes the self interest, अपने जो इंटरेस्ट होता है इनका सेल्फ इंटरेस्ट होता है उसको प्रमोट करते हैं, मीन्स उसको बढ़ावा देते हैं ये लोग। Profit maximisation and acceleration of the economic growth. अब देखिए ये सबसे बड़ा मेन पॉइंट है, कैपिटल economy जिन देशों ने अपनाया है उन देश की जो जीडीपी है वो बिल्कुल हाई रेट पर है। आप देख भी सकते हैं क्योंकि जो capitalist economy होती है उनका मोटिव ही प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होता है। तो ये रिसोर्सेज का इफेक्टिव और एफिशिएंसी दोनों ही तरीके से यूज़ करके एक ग्रोथ, एक जीडीपी ग्रोथ के लिए एक अच्छा साबित करके निकलते हैं लोग। कौन से? capitalist economy में। इनके डीमेरिट्स क्या है, इनके घाटे क्या है इनके, यदि कौन यदि इसको ना अपनाए तो क्या होगा? The collective interest of society ignore. जो सोसाइटी का जो इंटरेस्ट होता है, मीन्स जो समाज का होता है, उसको लेकर के नहीं चलते हैं लोग, क्योंकि ये इग्नोर करते हैं ये लोग, क्योंकि इनका मोटिव होता है वो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पर वर्क करना होता है। सेकंड पॉइंट है profit production of only high profit goods. ये सिर्फ उन्हीं गुड्स का प्रोडक्शन करते हैं जिनमें प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन वो बहुत हाई रेट पर चल रहा है। ये बोल रखा है ना, profit max profit of only goods high profit, high profit वाले गुड्स को ही क्या करते हैं ये लोग इन्वॉल्व करते हैं, क्योंकि उनका ओवरऑल जो मतलब ही होता है वो होता है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। तो हाई क्वालिटी ऑफ गुड्स का ये प्रोडक्शन करते हैं। ग्रोथ विदाउट सोशल जस्टिस, ये जो ग्रोथ करते हैं ये सिर्फ अपने सेल्फ इंटरेस्ट को देखते हैं, सोशल जस्टिस से इनको कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि समाज से ये परे होते हैं, समाज से हट कर के वर्क करते हैं थोड़ा, ठीक है। इसलिए जो ग्रोथ रेट है इनका जो हाई भी होता है और जो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन उसका रेट भी काफ़ी बड़ा होता है। आगे ये समझ में आ गया होगा आपको। देखिए अब एक फिगर के हिसाब से बता रखा है, इसमें डिमांड और सप्लाई चल रहा है, ठीक है ना। सप्लाई देखिए यहाँ पे डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम हो रही है। तो यहाँ पे कुल मिलाकर के capitalist economy में डिमांड एंड सप्लाई बेसिस पर कार्य करते हैं, ठीक है। जितना ज़्यादा डिमांड होगा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी उतना ही होगा। तो डिमांड एंड सप्लाई के द्वारा जो चीज़ डिसाइड डिसीजन लिया जाता है वो capitalist economy में लिया जाता है। आगे यदि हम समझें socialist economy को, socialist economy का क्या मतलब है? The economy in which there social ownership of means production and the important decision taken by the central authority of the government. देखिए यहाँ पे दो तीन चीज समझने वाली बात है।
सोशल ओनरशिप, जो economy होता है इसमें जो सोशल ओनरशिप है, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन जो करना है, वो इंपॉर्टेंट डिसीजन किसके द्वारा लिया जाता है? Central authority of the government, मतलब केंद्रीय सरकार के द्वारा ये डिसीजन लिया जाता है कि कितना प्रोडक्शन करना है, किस क्वांटिटी में करना है और किस क्वालिटी में करना है। तो all the decisions taken by the government. कह सकते हैं आप दूसरी लैंग्वेज में कि allocation of the resources, all the allocation of the resources and controlled by the government with a view of maximization social welfare. इनका जो मोटिव बनता है वो बनता है सोशल वेलफेयर का। capitalist economy तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पर वर्क करती है, बट socialist economy है वो सोशल वेलफेयर पर वर्क करती है, जो है होता है समाज कल्याण करने के लिए। इसको क्या कहा गया है? socialist economy बोला जाता है। आगे यदि हम बात करें इसके फीचर्स के बारे में तो collective ownership means of production, जो इनका जो, जो कलेक्टिव ओनरशिप होता है मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, जो जो प्रोडक्शन किया जाता है वो सब समाज को लेकर के किया जाता है, इकट्ठा करके किया जाता है। Maximise social welfare due to direct participation of the state. जो मैक्सिमाइजेशन ऑफ सोशल वेलफेयर होता है वो सीधे किससे होता है? आ, इन लोगों के स्टेट से होता है, राज्यों से होता है, क्योंकि क्योंकि इन, इनका जो मोटिव होता है वो क्या होता है? सोशल वेलफेयर करना होता है, इनका जो मेन मोटिव होता है। मेरिट्स की यदि हम बात करें इसके, तो try to achieve the equality in the distribution of income along with the inclusive growth and social justice. देखिए इनका जो मेरिट्स है, इनके जो फ़ायदे होते हैं वो ये होते हैं कि ये इक्वलिटी लेकर के आने की क्या कहते हैं, इक्विटी लाने के सोच में होते हैं ये लोग, क्योंकि इनका जो मेन मोटिव होता है वो इक्वलिटी लाना है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम हो रहा है वो इक्वल होना चाहिए, ठीक है, सबका समान समान विकास होना चाहिए, इनका जो मोटिव होता है। Along with the inclusive growth, मतलब कि ओवरऑल जो ग्रोथ है वो होनी चाहिए और समाज में जो न्यायपूर्ण कार्य है वो होना चाहिए, इसको बोला है सोशल जस्टिस। जस्टिस। आगे इसके डीमेरिट्स की यदि हम बात करें तो स्लो जीडीपी ग्रोथ होता है। देखिए यदि कोई वर्क कर रहा है, यदि गवर्नमेंट है, हम, हम लोग वैसे भी जानते हैं कि गवर्नमेंट के जो वर्क है वो क्या होते हैं, स्लो ही होते हैं। तो सेम एज यहाँ पे भी है, क्योंकि जो ये देखो सब समाज को सबको लेकर के चलते हैं तो ग्रोथ रेट इतने हाई रेट से नहीं चलता, क्योंकि हमको सबके इंटरेस्ट के बारे में सोचना पड़ता है, ठीक है, कि हमारे देश में गरीब कितने हैं, मिडिल लोग कितने हैं, रिच कितने हैं, कौन से लोग किस टाइप के प्रोडक्ट की डिमांड करते हैं, उसी हिसाब से प्रोडक्शन करना। तो ओवरऑल जब आप सबको सोच करके चलते हैं तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, तो स्लो जीडीपी ग्रोथ यहाँ पे देखा जाता है। Profit maximisation replace by the principle of equity and justice. Profit maximisation को हटा दिया जाता है किसकी जगह पर? इक्विटी एंड जस्टिस लाने पर। मैंने बताया प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इसका मतलब नहीं, मोटिव नहीं होता है, बट हाँ वर्क करती है, विदाउट प्रॉफिट कौन वर्क करेगा, बट उतना ज़्यादा इनका प्रॉफिट मोटिव नहीं होता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दे रखा है कि ये economy socialist economy है, देखिए सबको साथ लेकर के चल रहे हैं। economy है, एरो बना रखा है यहाँ पे, ये जो दे रखा है ये, ये हो गया हमारा एरो। देखिए सब, सब लोग यहाँ पे लगे हुए हैं, तो सब समान समाज को लेकर के इसमें चला जाता है। आगे लास्ट आता है हमारा mixed economy. Mixed economy क्या है? An economy which has both private and public sector of ownership production is called mixed economy. देखिए मिक्स नाम ही समझ में आ रहा है, जिसमें पब्लिक और प्राइवेट दोनों ही ओनरशिप इसमें जो इंक्लूड होते हैं, दोनों का कॉम्बिनेशन है, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, जो प्रोडक्शन दोनों को मिल करके किया जाता है, mixed economy कहलाता है। बट जो ओनरशिप होती है, जो मैक्सिमाइजेशन ओनरशिप होता है, वो गवर्नमेंट के हाथ में होता है। ऑल द असेंशियल जो गुड्स होते हैं हमारे, विच, जो, जो उनके जो डिसीजन लिए जाते हैं टेकन बाय द गवर्नमेंट लिए जाते हैं, उनको एक स्पेसिफाइड एरिया फ्री कर दिया जाता है उनके लिए कि आप यहाँ पर प्रोडक्शन कर सकते हैं। फीचर्स क्या मानी है? पब्लिक एंड प्राइवेट ओनरशिप दोनों ही वर्क करती हैं, इनकी ये फीचर्स हैं। और profit maximisation is the governing principle is the decision for private ownership and social welfare in the government public. देखिए ऊपर के जितने भी आपने फीचर्स पढ़े हैं आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का ही मोटिव अलग अलग होता है। उनको भी फ्री कर दिया गया कि आप प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कर सकते हैं और गवर्नमेंट तो सोशल वेलफेयर पे वर्क करती ही है। तो ये इसके फीचर्स हो जाते हैं। आगे मेड्स की यदि हम बात करें तो combine the best features of both capitalist and socialist economy like GDP growth ensured by the private entrepreneurs and social justice by the government. देखिए दोनों ही मिलकर के कार्य करते हैं, तो देखिए एक बुद्धि वाला और एक ताकतवर, यदि दोनों ही व्यक्ति मिलकर के कार्य करें तो काम इफेक्टिव तरीके से होगा और एफिशिएंसी भी होगा। तो सेम एज यहाँ पे भी है, दोनों ही मिलकर के कार्य करते हैं तो जीडीपी ग्रोथ पर तो वर्क करता है हमारा प्राइवेट सेक्टर, क्योंकि जीडीपी ग्रोथ में मदद करता है capitalist economy, तो उसमें प्राइवेट ओनरशिप पर वर्क करता है। वहीं सोशल जस्टिस पर गवर्नमेंट वर्क करती है, क्योंकि वो वहाँ पर जो कैपिटल economy है वो वर्क नहीं कर पाती। तो दोनों ही कंबाइंड देश को पूरे को लेकर के चलते हैं, क्योंकि सब चीज़ जरूरी है, ग्रोथ भी जरूरी है और सोशल वेलफेयर दोनों ही जरूरी है। डीमेरिट्स की यदि हम बात करें तो government sector often inflicted with corruption, therefore a low level of efficiency. देखिए भारत में हम समझ सकते हैं जो सरकार है उसमें भ्रष्टाचार ज़्यादा होता है, तो डेट इज़ द रीजन। तो भ्रष्टाचार की वजह से जो लो लेवल ऑफ एफिशिएंसी, जो एफिशिएंसी है वो कार्य करने की क्षमता है, और जो कार्य है वो बड़े भ्रष्टाचारी से होते हैं, कार्य अच्छे तरीके से नहीं हो पाते हैं। तो ये गवर्नमेंट का कहीं ना कहीं जो इन्वॉल्वमेंट है ये परेशानी खड़ा करता है एक अर्थव्यवस्था के लिए, economy के लिए, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट डिसीजन लेता है इसमें पूरे तरीके से, तो कहीं ना कहीं इसमें चूक होती है, सोशल जस्टिस के चक्कर में ज़्यादा होता है। आप समझ भी सकते हैं कि आ रिसेंट में अभी हमारे यहाँ भ्रष्टाचार है वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, जिसको जो हमारी mixed economy है उसको india फॉलो कर भी रहा है। होप सो आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी pdf मिल जाएगी। Thank you.